जय हिंद friend, class tenth UP board के सभी छात्रों को जय हिंद। तो आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो हमारा विज्ञान का सैंपल पेपर है, जो कि आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो आज हम लोग अपनी बोर्ड परीक्षा के लिए विज्ञान का जो मैंने क्वेश्चन पेपर लिया है, इसमें हम लोग रिवीजन करेंगे कि हमारे किस प्रकार में बोर्ड बोर्ड परीक्षा में लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, क्योंकि ऐसे मैंने वही क्वेश्चन रखे हैं जो कि आपकी परीक्षा में लगातार रिपीट क्वेश्चन हो रहे हैं। तो इस क्वेश्चन पेपर को हम लोग पढ़कर अपना कॉन्फिडेंस देखेंगे हम लोग कितना अभी हम अभी अभी तक हमने कितनी तैयारी की है और हम लोग किस किस तैयारी के बेस पर हैं। तो यहाँ पर आप लोग इसे पढ़कर आप अपनी तैयारी को बेहद अच्छी कर सकते हैं। और मैंने इससे पहले साइंस के टॉपिक पर यानी साइंस के सैंपल पेपर पर बहुत वीडियो अपलोड करते हैं, जिनको आप देखकर अपनी तैयारी को बेहद आसान कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप सभी वीडियो को देखा करें ताकि आपका जो परीक्षा है उसमें आपके सभी क्वेश्चन फंस जाएंगे। हम इस बात की गारंटी लेते हैं। जितने मैंने सैंपल पेपर अपलोड किए हैं इनको आप सभी को देखकर आपके सैम आपके जो क्वेश्चन है वो इससे बाहर नहीं जाएंगे। तो आज हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं अपने सामाजिक विज्ञान के क्वेश्चन पेपर 2024 जो आपकी परीक्षा होने वाली है 2024, उसी का हम लोग रिवीजन करेंगे हमारे बोर्ड परीक्षा में लगातार किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो जैसा कि यहाँ पर हमारा जो पहला क्वेश्चन दिया गया यहाँ पर यहाँ पर कह रहा है question number one, question number one यहाँ पर कह रहा है कि एक लेंस की क्षमता टू माइनस के टू पॉइंट फाइव डायोप्टर है, तो लेंस की फोकस दूरी की प्रकृति क्या होगी। तो यहाँ पर जो हमारा इसका सही आंसर होगा वो हमारा क्या होगा, चालीस सेंटीमीटर अवतल। कितना होगा, चालीस सेंटीमीटर अवतल। कितना होगा, चालीस सेंटीमीटर अवतल। तो यहाँ पर जो फोकस दूरी निगेटिव दी गई है तो निगेटिव से अवतल लेंस होगा और हमारा क्या होगा, चालीस सेंटीमीटर अवतल। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर टू कह रहा है कि एक विद्युत शक्ति का विद्युत शक्ति P प्रतिरोध R से व्यक्त होता है तो विद्युत धारा व्यक्त होगी। तो यहाँ पर जो हमारी विद्युत धारा व्यक्त होगी वो हमारी होगी under root under root P upon R, under root P upon R, under root P upon R, यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर डी वाला इसका सही जवाब होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पर कह रहा है प्रकाश की चाल माध्यम में व माध्यम वन में और माध्यम टू में क्रमशः वी वन वी टू है, तो माध्यम वन का अपवर्तनांक माध्यम टू के सापेक्ष क्या होगा। तो यहाँ पर जो हमारा इसका राइट आंसर होगा वो हमारा होगा V two upon V one. कितना होगा, V two upon V one. इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर, इनमें से कौन सा कथन असत्य है। तो यहाँ पर जो आपका कथन असत्य होगा उसी को आपको टिक करना होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले कथन हमारा दिया चुंबकीय रेखाएं चुंबक के उत्तरी ध्रुव से प्रकट होती है, हमारा सही है। चुंबकीय रेखाएं चुंबक के भीतर दक्षिण से दक्षिण से उत्तर ध्रुव उत्तर ध्रुव की ओर होती हैं। तो ये भी हमारा सही है। इसके बाद क्या चुंबकीय रेखाएं परस्पर एक दूसरे को प्रच्छेद करती हैं, तो ये वाला हमारा ऑप्शन गलत है, तो ये वाला हमारा सही होगा। इसके बाद क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन नंबर यहाँ पर फाइव कह रहा है कि इसमें इनमें से किस किस दर्पण का दृष्टि क्षेत्र अधिकतम होता है। तो ये हमारा क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आपको ध्यान रखना होगा। तो यहाँ पर जो हमारा इसका सही जवाब होगा वो हमारा होगा उत्तल दर्पण। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सिक्स हमारा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है कि आर व टू आर ओम के प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर कुल प्रतिरोध आर वन तथा समांतर क्रम में जोड़ने पर are to हो तो तब। तो यहाँ पर जो हमारा इसका राइट आंसर होगा वो हमारा होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी। क्या होगा, R one upon R two का जो हमारा रेशियो निकल के आएगा वो हमारा होगा नाइन अपॉन टू। कितना होगा, नाइन अपॉन टू। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर हमारा सेवन है। क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है धारावाही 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 वृत्ताकार कुंडली में फेरों की संख्या एन गुना बढ़ाने पर कुंडली के केंद्र में चुंबकीय क्षेत्र कितना होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको ध्यान रखना होगा। तो यहाँ पर जो हमारा सर क्वेश्चन का आंसर होगा वो हमारा होगा एन गुना। कितना गुना होगा, एन गुना। तो यहाँ पर हमारा इसका राइट आंसर होगा एन गुना। इसके बाद यहाँ पर क्या C H three C H two O H का I P S C नाम क्या होगा। तो यहाँ पर जो हमारा इसका I P S C नाम होगा वो हमारा होगा एथेनॉल। क्या होगा, एथेनॉल। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा एक दहन अभिक्रिया है। तो यहाँ पर जो हमारी दहन अभिक्रिया है वो हमारी होगी ऑप्शन नंबर सी। कौन सी, ऑप्शन नंबर सी हमारी दहन अभिक्रिया का एग्जाम्पल है। इसके बाद question number ten, question number ten यहाँ पर कह रहा है कि एक समूह में ऊपर से नीचे जाने पर परमाणु का साइज बढ़ता है क्योंकि। तो यहाँ पर जो हमारा इसका राइट आंसर होगा वो हमारा होगा ऑप्शन नंबर डी वाला हमारा इसका राइट राइट आंसर होगा उपरोक्त में से उपरोक्त में से कोई नहीं। इसके बाद question number eleven, plaster of Paris का रासायनिक सूत्र है। तो यहाँ पर हमारा इसका राइट आंसर होगा प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र क्या है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर डी वाला इसका करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद question number twelve, question number twelve यहाँ पर कह रहा है कि शुद्ध जल का पीएच मान होता है। तो यहाँ पर जो आपको बताना होगा शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है, जो कि हमारा शुद्ध जल शुद्ध जल का पीएच मान होता है सेवन। कितना होता है, सेवन। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है कि एल्डिहाइड का क्रियात्मक समूह क्या होगा। तो यहाँ पर जो हमारा एल्डिहाइड का क्रियात्मक समूह होता है वो हमारा सी एच ओ होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी वाला हमारा इसका सही जवाब होगा। ऑप्शन नंबर बी वाला हमारा इसका सही जवाब होगा। इसके बाद question number fourteen, question number fourteen यहाँ पर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन उत्पादक हैं। तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा हरे पौधे हमारे उत्पादक कहलाते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मटर के लंबे पौधे टी टी और बौने पौधे स्मॉल टी टी के मध्य क्रॉस कराने पर प्रथम संतति पीढ़ी मिलेंगे। तो यहाँ पर छोटे बड़े दोनों होंगे।
एक लंबा होगा, एक छोटा होगा। तो यहाँ पर जो हमारा इसका राइट आंसर होगा वो हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी। कितना होगा? ऑप्शन नंबर सी, आधे लंबे और आधे बौने। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी वाला सही जवाब होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्नलिखित में से कौन सा प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया में प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर आपको सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको ध्यान रखना होगा। तो यहाँ पर जो हमारा इसका राइट आंसर होगा वो हमारा होगा जल और कार्बन डाइऑक्साइड। क्या होगा? जल और कार्बन डाइऑक्साइड। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, सामान्य एकलिंगी नर पुरुष में नर पुरुष में नहीं पाया जाता है। तो यहाँ पर हमारा इसका राइट आंसर होगा वर्तिकाग्र। क्या होगा? वर्तिकाग्र। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एटीन, इंसुलिन स्रावित होता है। ये क्वेश्चन भी हमारा वेरी इंपॉर्टेंट है और वेरी संदेह भी है कि बहुत से टीचर इसको गलत बताते हैं। तो यहाँ पर आपको इसको देखना होगा, इंसुलिन स्रावित होता है। तो यहाँ पर हमारा इसका राइट आंसर होगा, यहाँ पर हमारा इसका क्या होगा? अग्न्याशय। क्या होगा? अग्न्याशय। इसके बाद question number nineteen, question number nineteen यहाँ पर कह रहा है कि जैव विकासवाद के सिद्धांत को प्रतिपादित कीजिए। तो यहाँ पर किसने किया था? ये हमारा किया था क्वेश्चन नंबर नाइनटीन ने किया था चार्ल्स डार्विन। किसने किया था? Charles Darwin. इसके बाद question number twenty, question number twenty यहाँ पर कह रहा है जीवाश्म ईंधन जलने पर देता है। तो यहाँ पर हमारा इसका राइट जवाब होगा कार्बन डाइऑक्साइड। क्या होगा? कार्बन डाइऑक्साइड देता है। इसके बाद यहाँ से हमारा इंग्लिश वर्जन है, ये हमारा इंग्लिश वर्जन, अगर अगर आप इंग्लिश वर्जन के छात्र हैं तो आप इंग्लिश वर्जन से भी तैयार कर सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ से हमारा स्टार्ट होता है, लघुत्तरीय प्रश्न स्टार्ट होते हैं। यहाँ पर कह रहा है आपदा दर्पण से क्वेश्चन नंबर, यहाँ से आप क्वेश्चन को सभी क्वेश्चनों को बाकायदा सुनेंगे और यहाँ पर क्वेश्चन कोशिश करेंगे आपको कौन सा क्वेश्चन आ रहा है कौन सा नहीं आ रहा। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि आपका दर्पण में किसी वस्तु का आभासी प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए किरण आरेख बनाइए, इस दर्पण के कौन सा कोई एक उपयोग लिखना होगा। इसके बाद क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है, क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है प्रिज्म, किसी प्रिज्म के श्वेत प्रकाश के विक्षेपण की क्रिया चित्र बनाकर समझाइए। ये भी हमारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपको प्रिज्म बनाना होगा, फिर आपको सात ऐसे कलर निकालने होते हैं विबग्योर। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री कह रहा है, ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन हमारा वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आपको अभी से अभी से तैयार कर लेना है। ये क्वेश्चन आपकी बोर्ड परीक्षा में जरूर देखने को मिलेगा। यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है ओम का नियम क्या है, वैद्युत परिपथ, वैद्युत परिपथ की सहायता से नियम का सत्यापन कीजिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू फोर कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर फोर, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना क्या है, इस घटना से संबंधित फैराडे का नियम का उपयोग समझाइए। अथवा में यहाँ पर हमारा क्वेश्चन कह रहा है, अथवा में, अथवा में कह रहा है कि किसी प्रणालिका में प्रवाहित विद्युत धारा के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र को चित्र द्वारा समझाइए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर और में कह रहा है, और में कह रहा है explain the production of magnetic field due to current flowing a solenoid by making diagram. तो यहाँ पर आपको डायग्राम बनाकर इसको एक्सप्लेन करना होगा।
इसके बाद उपखंड का, यहाँ से आपको केमिस्ट्री से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। केमिस्ट्री से यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है कि दैनिक निम्नलिखित को उदाहरण देकर समझाइए, दैनिक जीवन में पीएच का महत्व बताइए। इसके बाद क्वेश्चन टू कह रहा है ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं क्या हैं, तो आपको यहाँ पर दोनों पर आपको चर्चा करनी होगी। तो यहाँ पर आप लोगों को दोनों पर आपको संक्षेप में वर्णन करना होगा, दो दो नंबर है, थोड़ा थोड़ा लिखना होगा, तभी आपको क्वेश्चन चार नंबर का हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आपको एक बात ध्यान रखनी है, आपको इंग्लिश भी डाल देनी, क्योंकि यहाँ पर इंग्लिश भी दी गई है तो आप इंग्लिश भी डाल सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है कि एथेनोइक एथेनोइक अम्ल के दो रासायनिक गुणों पर आप रोज रासायनिक समीकरण लिखने होंगे, तो ये भी आप कर सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर खा कह रहा है, छः का खा कह रहा है कि निम्नलिखित को कैसे प्राप्त करेंगे, रासायनिक समीकरण दीजिए। तो यहाँ पर आपको बताना होगा निम्नलिखित में से कैसे प्राप्त करेंगे, आपको रासायनिक समीकरण देखना देना होगा। तो जैसा कि यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कि बेकिंग सोडा से आपको धोने वाला सोडा आप कैसे प्राप्त करेंगे, तो यहाँ पर आपको रासायनिक समीकरण लिखना होगा। टू एन ए क्या लिखना होगा, two N A H C O three arrow ऊष्मा, फिर आपको लिखना होगा N O two N A two N O two C O three C O three plus plus H two O plus C O C O two. तो ये आपकी रासायनिक समीकरण होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर टू कह रहा है कि जिप्सम से प्लास्टर ऑफ पेरिस कैसे आपको यहाँ पर मिलेगा। तो यहाँ पर जो हमारा इसका रासायनिक समीकरण होगा वो हमारा होगा gypsum C A S O four dot H two O two H two O arrow, फिर आपको C A S O four dot one upon two H two O plus आपको फिर हाफ एच टू ओ लिखना होगा, हाफ एच टू ओ। तो ये आपकी समीकरण हो जाएगी। इसके बाद question number seven, question number seven यहाँ पर कह रहा है निम्नलिखित की व्याख्या कीजिए। तो यहाँ पर कह रहा है साबुन की निर्मूलन क्रिया क्या होती है, तो आपको इस पर व्याख्या करनी होगी। इसके बाद कह रहा है कि निस्तापन तथा भर्जन क्या होता है, आपको इस पर व्याख्या करनी होगी। इसके बाद कह रहा है धातुओं की सक्रियता श्रेणी आपको बताना होगा। अगर आपको ये नहीं आता ये क्वेश्चन ऊपर वाला तो आप नीचे वाला भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर कह रहा है कि संकलन अभिक्रिया का उदाहरण देकर समझाइए। इसके बाद कह रहा है आधुनिक आवर्त सारणी में सारणी की विशेषताएं बताइए। इसके बाद कह रहा है कि सिनाबार से मरकरी कैसे प्राप्त किया जाए, इसका आपको रासायनिक समीकरण लिखना होगा। तो यहाँ पर जो हमारा इसका रासायनिक समीकरण होगा वो हमारा होगा two H G O two H G O arrow आपको गर्म करना होगा, फिर यहाँ पे two H G two H G plus O two, तो ये हमारा इसका रासायनिक समीकरण होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन हो गया है। इसके बाद यहाँ से हमारे बायो से प्रश्न आते हैं, कहाँ से आते हैं, बायो से। तो जैसा कि यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि पादप में जाइलम का एक प्रमुख कार्य लिखिए। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं जल का खनिज तथा जल का परिवहन आप लिख सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू पर पूछ रहा है कि यहाँ पर शरीर में शरीर के किस अंग से कॉपर टी स्थापित किया जाता है? तो यहाँ पर लिखेंगे गर्भाशय। क्या लिखेंगे? गर्भाशय। तो ये हमारा इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड यहाँ पर कह रहा है कि मेंडल ने किस पौधे का प्रयोग किया, मेंडल ने किस पौधे पर प्रयोग किया था? तो यहाँ आप लिखेंगे मटर। क्या लिखेंगे? मटर। इसके बाद question number five, question number four यहाँ पर कह रहा है कि समजात अंगों के एग्जाम्पल बताइए। तो यहाँ आप लिख सकते हैं पक्षी के पैर और पंख आप लिख सकते हैं, घोड़े के घोड़े के अग्रपाद और पक्षी के पंख, आप ऐसे एग्जाम्पल लिख सकते हैं। इसके बाद question number nine, question number nine यहाँ पर कह रहा है कि मनुष्य के दोहरे परिसंचरण तंत्र की आपको व्याख्या करनी होगी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पर कह रहा है कि निम्नलिखित में संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। तो यहाँ पर आपको निम्नलिखित में संक्षिप्त पर टिप्पणी करनी होगी। तो जैसा कि यहाँ पर कह रहा है कि प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण बताइए। इसके बाद कह रहा है पुनरुद्भवन पर आपको व्याख्या करनी होगी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर इलेवन हमसे कह रहा है कि वृक्क में वृक्काणु की संरचना का वर्णन कीजिए, यह कैसे कार्य करती है। अगर आपको ये नहीं आता तो आप नीचे तीनों पर व्याख्या करेंगे। यहाँ पर आपको व्याख्या करने को बोल रहा है स्वपोषी पोषण, वाष्पोत्सर्जन, चिपको आंदोलन। यहाँ पर आपको तीनों पर व्याख्या करनी होगी या तो फिर आप ये अकेला वाला कर सकते हैं। इसके बाद हमारे क्वेश्चन इसके बाद हमारे क्वेश्चन खत्म हो जाते हैं। तो ये हमारा विज्ञान का सैंपल पेपर था जो कि आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए very very important question paper था। तो इस क्वेश्चन पेपर को आप तैयार कर कर आप अपनी अच्छी तैयारी का रिवाइज रिवाइज करेंगे ताकि आपके बोर्ड परीक्षा में 95 प्लस का स्कोर बन सके। जय हिंद दोस्तों, फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक कि आप सभी लोगों को जय हिंद। अच्छे से तैयारी करें और अपने एग्जाम में अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। जय हिंद दोस्तों, फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।